देर स्टुएंट्स आज भारतिये सोंता संग्राम का हम लोगों का अंतिम क्लास है और आज के क्लास में एक छोटा सा टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अब वो टॉपिक है मौंद बेटन योजना ये मौंद बेटन योजना को मन बाटन योजना भी कहा जाता है क्योंकि इसी के माधियों से हमारे देश दो टुपड़ों में बढ़ गया था एक भारतिये गनराज और दुजरा पाकिस्तान करें माधिया हमारे लिए काफी महर्पूल है क्या कि वो क्या परस्थित्यां जिसके कारण हमारा देश दो भागों में बढ़ गया तो आज के क्लास में संचित रुप से ये बहुत विश्क्रिफ टॉपिक है और बहुत विवादिफ टॉपिक है तो इसलिए हमारा प्रयास ये होगा कि परिच्छा के दृष्टी कों से जो इस टॉपिक का वस्तुमिस्ट व्याक्या हो सकता है और जेक्टिवली एक्स्क्लैनिशन हो सकता है हम लोग अपने आपको वहीं तक्समी करते हैं इसके विवादों में ना जाए और इसके अन पहन्दमों को ना चुए तो कि इससे क्ला कर्मिनेर्ट मिश्यानि जोजना में जो चीजे थी वो ये कि दो चीजों का मुख रूप से पारिश प्यारता है जैसा कि आपको याद होगा एक के कि अंत्रिम सरकार का और दूसरा कि सम्दीधान सब्सक्राइब है याद होगा कि ये दो चीजों कि सहस्तूती किसने किया था तो काबिनेट मिश्यानि ठीक है अब इस सहस्तूती के आधार पर इस दोनों चीज के लिए एक चीज जरूरी थी निर्वाचन यानि चुनाओ है ना जब तक ये नहीं होता तो तम्विधान सवाटी नहीं बनता क्यों क्योंकि इसमें था कि भारतियों के दवारा चुने गए जो बाडी होगी वो इसका निर्वाण करें तो निर्वाचन जो हुआ वो जुलाई उन्हें सो च्याले सिस्ट कब गवा जुलाई नाइटीन हंडेट पॉटी सिस्ट कैबिनेट मिशन योजना का भाई मार्च नाइटीन हंडेट पाई उसने संस्तुति क्या क्या के एक अंत्रिम सरकार बनी और दूसरा संविधान सभा का वो गटन अब इसमें जतने पुरो विजन्स थे कौन-कौन तो वो सब पुरो के क् हम लोगों का जो यहां उद्देश है कि के कैबिनेट मिशन जोजना का जो रिकॉमेंडेशन था उस रिकॉमेंडेशन को जब प्रैक्टिकली लागू किया गया तभी विवाद उभर करके सामने आता है तो इस निर्वाचन में दोनों दलों में भाग लिए या कहिए सभी दलों में भाड़ते हैं दो दल हमें आपर इसलिए कर रहा है कि दो दल भी महत कुम थे बाकी दलों कास्तित्व राश्ट्रिये अस्तर पर नहीं था तो दो दल जो कासी महत कुम थे उसमें एक कावरेश थी और दूसरा मुस्विंगी तो यह जो निर्वाचन हुआ यह संप परदाएक निर्वाचन परड़ाली के अधार पर हुआ अर्थार जो 1935 के अधुनियम में प्राबधानी थे के विशेस वर्गों के लिए अरच्षित सीटे कर दी गए तो उस ब्रॉंज में हुआ जब निर्वाचन हुआ तो उसमें जो जेनरल सीटे थी उसमें कॉंग्रे सब्सक्राइब निर्वाचन में देखा था और पढ़ाया था आपको कि 1937 के अलेक्षिंस ने मुस्लिम को मुसल्मानों ने नकार दिया और जो आरक्षित सीटे थी मुसल्मानों के लिए वहाँ भी कॉंग्रेस जीती लेकिन यह जो 46 के अलेक्षिंस हुआ इसमें ऐसा नही जो आरक्षित सीटे थी उस आरक्षित सीटे में वह मुसलिम पूरा का पूरा जितने में सब्करिणने तो यह पहला आउसर था भारत में कि जिसमें मुसलिम ने यह दावा कर सकती थी कि हम मुसल्मानों के पाते क्योंकि मुस्लिम आरक्षिप सीटों में से तीन ही सीट आज था जो कंग्रेस जीरता है बाकि सब के सब मुस्लिम जीरते में सबने तो यह वो घटना था जिस घटना ने मुस्लिम लिग के मनोबल को काफि बढ़ा और उसके बाद क्या हुआ कि इस एलेक्शन के बाद एक 946 इस दिन में मुस्लिम लिग के द्वारा क्या किया गए तो एक आंदोलण चलाया गया जिसको कहा अटा है परत्यपश कारवाई दिवस यानि डाइरेक्ट एक्षन दे डाइरेक्ट एक्षन मुस्लिम लीग यदुबी कि 1940 में पाकिस्तान की मांग को रख दिया था कि हमें पाकिस्तान चाहिए लेकिन केबिनएट मिशन योजना जब लागू हुआ तो केबिनेट विशन योजना को मुसलिम लीग ने अन्मने धंग से स्रीकार करáticas आप अच्छी तरेके से जानते हैं कि केबिनेट मिशन योजना में वीभाजन का परस्ताव नहीं थी इसको दिमागे रहती है तो मुस्लिम लीग के द्वारा कैबिनेट मिशन योजना को मानने का अर्थ यह हो गया कि अब वो विभाजन के पक्ष में नहीं है यानि मार्च 1945 के बार की रणमिती जो मुस्लिम लीग की रही और इसी लिए कैबिनेट मिशन योजना के तहट जो निर्वाचन कराया गया जुलाइगे उसमें मुस्लिम लीग ने भाग लिया भाग लेने के बाद जो सफलता उसको मिली उस सफलता के कारण मुस्लिम लीग की नीती रह बदली और पुना जो बदली तो उसने 16 अगस्त उने 146 इस लीग हो परत्यक्ष कारवाई दिवस डायरेक्ट एक्षण डे मनाने की भुष्णा करते अब आपको समझना होगा कि डायरेक्ट एक्षण डे या परत्यक्ष कारवाई दिवस आ क्या तो ये मुसल्मानों के द्वारा हिंदूों के खिलाफ दंगा करने की एक होशित निती इसकी शुरुआत कलकत्ता से हुआ और कलकत्ता में उस समय मुस्लिम लिखी सरकार्थी यानि बंगाल में और सुभरावर्दी वहां के परधान मंत्री थे यानि आज के मुख मंत्री और एक नीती के तहत सुभरावर्दी में उस दिन यानि 16 अगस्त को आउकाच घोशित करने पूरा सरकारी कार्याले महकमा बंद रहे हैं अग इसका आर्थ क्या था कि पुलिस विभाद की छुट्टी पे रहे हैं और मुसल्मानों ने जम कर हिंदू का फद्र कहा जाता है कि इस दिन चार हजार हिंदू कलकत्ता में मारें इसके बाद यह दंगा नुवा खुली पहुच गया कलकत्ते से 10 अक्तूबर को और वहां भी हिंदूों के साथ बहुत वेरामी के साथ कत्ल किया नुवा खुली मंगला देश में ऐसी परस्थिती मैं यह सब बात लिख नहीं रहे हैं कि ह तो हम प्रिष्ट गुमी आपको बताते हुए चल रहे हैं और बाकी चीज़ें आप अपना डेट लिखना होगा तो आप वीडियो पाउद करकर पे अपना कर दिशे हैं ठीक है हम डेट सब बताते हैं अब जब हुआ बंगाल में इसकी पर्तिक्रिया विहार में उत्तर पर पर्देश में और बिहार में क्या हुआ कि 25 अक्तूबर को दंगा हो गया तो यहां हिंदूओं ने मुसल्मानों को पकल करना शोय थे उत्तर पर्देश के गण मुक्तेश्वर में नौंबर आते आते जो है वो दंगा पहुंच चुका था और वहां एक हजार मुस्लिम तिर करने इस परकार मार्च 47 तक आते आते यह दंगा संपुर पंजाब में और भिशंतम रूप ले लिया इतना भिशंतम रूप ले लिया कि गांधी जी को अपनी नीटियों पर शक्त होने रखा तब गांधी जी कलकत्ता चले गया और कलकत्ता से लुआ खुली गया इस समय ए कि गांधी जी के साथ कॉंग्रेस का कोई व्यक्ति साथ लोगिया सेवा एक समाजवादी के और वो समाजवादी थे राम मनोहर लोहिया ठीक है यह सब छुपा हुआ जो अप्डेंटिव है इसको जान बूच करके याद रखिया यही सब कमिशन्स में कोशन्स इराइस किया जाता है राम मनोहर लोहिया और गांधी ऐसे तो उनका वियोद दोनों का हुआ मुसलमानों ने भी किया हिंदू ने भी किया लेकिन गांधी को अपनी नीतियों पर जो भारत में राजनिती कर रहे थे वो उन पर काफी विश्वास था नतीजा हुआ कि गांधी के आगमन के पष्षाथ नोख़ली में दंगा रुप गे कलकत्ते विया करके गांधी जी ने उक्वास किया तो सुहरावर्दी जो है उनके साथ आने के लिए तेग्याद हो इस तरीके से गांधी और सुहरवर्दी के साथ आने के पाद दंगा पर जो है नियंत्रन अस्थाफिक कर दिया लेकिन ये नियंत्रन ऐसा नहीं था कि संकुन भारत में स्थाफिक हो पंजाब जल्ही रहा था बंबई जल्ही रहा था बंगाल में दंगों को नियंत्रिप करने के परिवेश में इसलिए मौन बेटिन ने कहा था गांधी के बारे में जो पुलिस यसेना हमारी नहीं कर सकी वो गांधी ने अखेला कर दिखाया यानि दंगों को रोप दिया इसका मतलब ये एक अखेला आदमी सैनिक है जिसके पास तीस हजार सैनिकों का बनी तो यहां पर गांधी क्या नीती या औचित पे साबित हुआ कि गांधी सही पर थे लेकिन इस पक्ष के बावजूद भी ये भी एक पक्ष था कि दंगा नहीं रुकना और यही दंगा नहीं रुकना इस बात की परसितियां पैदा कर रहा था कि भारत अब विभाजी अगर ये दंगे नहीं होते तो फिर भारत के विभाजन की परिकलपना जो जिन्ना पाले अब दिखिए इस घट्टा के बाद जो दो डेट आपको है वो याद रखना होगा हम बिल्कुब अब्यक्टिब्ली प्रतना चाह रहे हैं क्योंकि इसमी अंतरिम सरकार बनाने की बात थी तो एक डेट है दो सितम्बर कि नाइटी फोटी शिक्स और एक गेट में 26 अक्टूबर 26 अक्टूबर नाइटी फोटी शिक्स इसमें क्या हुआ कि कॉंग्रेस ने सरकार बनाने और 46 में क्या हुआ अक्टूबर 26 अक्टूबर 46 को के मुस्लिम लीग इसमें शामिल होगे कौन मुस्लिम लीग नहीं सरकार में शामिल होगे अब ये दो घट्ताओं को आपको देखना होगा इसके अंदर बहुत सारी बाते समाहित हैं शामिल हैं कि यहां हमने बताया कि अंत्रिम सरकार का गट्म होगा अंत्रिम सरकार का मतलब यहां पर ये था कि ब्रिटिक सरकार भी रहेगी और भारतियों के भी सरकार रहेगी मतलब क्या होगा कि सुप्रिमो ब्रिटेन रहेगा लेकिन देश के अंदर आंत्रिक मामले जो है वो भारत के लोग देखे अर्था दूसरे शब्दों में कह लिए कि संचार सुरक्षा मुद्रा ये सब विशय तो गवर्ण जनरल के पास होगे यह सेना लेकिन अल्ग विशय जो है पुन रूप से इससे प्रांतिय स्वाइस्ता मिल वही थी 1935 के द्वारा प्रांतों को उसी धंग से स्वाइस्ता पूरा का पूरा मिल जागा किसको किन रस्तर पर इसका आर्थ ये है इसका आर्थ ट्रांस्पोर ओफ पावर नहीं था यहां पर हलाकि अंप्रिम सरकार शब्द का इस्तमाल होता है तो उसका आर्थ यही लगाया जाता है कि ट्रांस्पर ओफ पावर के लिए इंप्रिम गोवर्मेंट बन रही है लेकिन अभी उद्देश यह नहीं था तो ऐसी परस्थिती में गवार्नर जेनरल ने अगस्त वही में में ही जवाहा लाल नहलू को पत्र लिखा कि आप जो है सरकार बना लिए इस समय विवाद क्या उबरा वो ज़रा समझने की जबर हो तो कुल 13 लोगों का मंत्री मंडल बनना था कितना उसमें से पांच कॉंग्रेस के पांच मुस्लिम लीग के एक सिख से एक अनुसुचित जाती से और एक एंग्लोईडियन से कॉंसिल आप मिनिस्टर में लोग शामिल हो दे यहाँ पर मुद्दा यह हो गया कि मुस्लिम लीग ने ये डिमांड कर दी कि जो पांच मुसल्मान है वो सभी का सभी नामांकन हम करें और कॉंग्रेस जह जो पांच हिंदू है उनका नामांकन करें कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं है क्योंकि कॉंग्रेस के अस्थापना के समय मूल नित्यों के उड़ दुखा ओ कॉंग्रेस कभी भी कभी अपने आपको हिंदूओं की पार्टी घोशित नहीं की थी उसका पूरा सुतम्ता संग्राम का इतियार धर्मिर्पेश्टा के सिद्धान्तों पर आधारिक तो अगर लिग की बात को कॉंग्रेस मान लेती इसका मतलब कॉंग्रेस इस बात को मानती के साहब हम हिंदुओं की पार्टी इसलिए कॉंग्रेस नहीं माना तब फिर मजबूरी वस विवर्ज था वेवेल को इसमें वेवेल ही गवर्णनेट जर्मनी था मौलबटे नभी नहीं आया था कॉंग्रेस को मंत्री मंटर बनाने के लिए अमंत्रित करना पड़ा और जिन्ना जो है वो इस दिन 2 सितंबर को सरकार में शामी नहीं और कॉंग्रेस ने जो सरकार बनाई उसमें जो लोग शामील थे वो पंडी जवाहर लाल नेहरू सरदार बल्ला भाई पटेल डॉक्टर राजेंदर परसाथ अरूना असापली राजगोपालाचारी शर्ण चंद्र भोस्ट डॉक्टर जॉर्म अथाई सर्दार बंदेव सिंद् सरसफार ताहमद, जग जीवन नाम, सैयन अली जहीर और सी एस भावा इसमें आप गौर से देखिएगा कि मौराना आजार का नाम नहीं है क्यों नहीं है तो मुस्लिम लिख के इसी हट्धरमिता के तर्म को बहुत बुरा लगा तो नहीं कहा कि हम कौंचलर परिश्टर में सामिल नहीं है अब जब यह सरकार बन गई तो बीच-बीच में वेवेल जिन्ना से मिलता रहा उसको बुलाता रहा पुछकारता रहा कि तुम भी सरकार में शामिल हो तो ऐसा क्यों ऐसा इस कारण से हुआ कि अंतरास्तिय आस्तर पर वो यह साबित कर सके कि हम सभी को सत्ता हसांतित करना चाहते हैं को एक वर्ग भी अचुता नहीं रहा तो ऐसी परस्थिती में वेवेल के सामने मजबूरी थी कि हम मुस्लिम लीकों सरकार में शामिल कर लाए कुछ समय गुदरने के बाद दो सितंबर के बाद 26 अक्तूबर के बीच में उसमें एक छन जिन्ना को यह लगा कि हमें सरकार में शामिल हो जाना चाहिए हम अगर सरकार से बाहर रहते हैं तो पाकिस्तान की मान को मजबूती के साथ नहीं उठापाएगा तो इस परकार से सहमती भर दी भर दिया जिन्नाने कि हम सरकार में शामिल होगे और 26 अक्तूबर 1946 को मुस्रिम लिग सरकार में शामिल हो गई तो कॉंग्रेस ने अपने पांस सदस्यों को जो मंत्री मंडल में थे उसको विड्रावल ले लिया और विड्रावल लेने के बाद जो है पांच मुस्रिम लिग के मेंबर जो है उसमें शामिल होगे उसमें सबसे महत्पुन बात यह है कि विड्रावल ले मुस्लिम लिग के पास चला गया यह एक ऐसा मंत्रावल होता है कि अगर यह अड़ांगा लगा दे तो बाकि सारे मंत्रावल के काम अबरूद हो जाए मुस्लिम लिग के तरफ से तो ऐसी परस्थिती में जो है उनका नाम लियाका तलीखान यह मुस्लिम लिग के था और कैनास मिश्टर बने तो लियाका तलीखाने बजाकते तोर पे खोशित कर दिया है कि हम सामूहिक इसको जड़ापणिया से समझेगा कि हम सामूहिक नेश्वित्व को नहीं सुविकार करते हैं मंत्री मंडल ये शाष्य में वेस्था की विशेष्था क्या होती है कि उसमें कलेक्टिव सामूहिक उत्तरदाइद देना पड़ता है का आर्थी ये होता है कि जो हेड आफ दा कॉंसिल आफ मुनिस्टर से यानि अभी का प्रैमिनिस्टर उस समय का उप राश्वती कहा जाएगा जो पंडी जवहालाल नहीं रूज है उनके नेत्रित्व को उसने मानने से इंकार कर दिया लिया कर दिया और फिर अन्विभागों के जितने रिकॉम्मेंडेशन आते थे भी तमन्रा नहीं किसी के लिए पैसे का इलार्टमेंट नहीं कर तो इस परकार से मुस्लिम लिग ज देश चलाना उदेश नहीं था बलकि पाकिस्तान बनाना उदेश था अब्बा समझा रही है एक तरफ यह परस्थितिया चल रही थी कि सरकार ठब थी दूसरी तरफ दंगा रुका नहीं था जो भी पूर में विगरम दिया तो दोनों इस थितिया में देश कैसे चल सकता थ अब ऐसी परस्थिती में कुछ और घटना है घटी जिसका विगरम देना अनिवार्ज होगा वो घटना यह था कि गांधी जी ने घोचना कर दिया कि अब विभाजन जो है मेरे लाश पर से हो गांधी जी तैयार नहीं थी मौरणा बुल कराम आजाद भी तैयार नहीं थी क लेकिन जो परस्थितिया थी उस परस्थितिया में अब हालात ऐसे बन रहे थे कि बीना विभाजन के देश चलगी नहीं सकता तब वेवेल ने जो है वो तैयार किया पटेल को और नहरू को तो गांधी जी इसी बीच में वेवेल से नीले और उन्हें वेवेल को कहा कि ऐसा किजिए कि आप जिन्ना को ही पर्धानमत्री बनाते हैं कॉंग्रेस के हाथ में सत्ता मत दीजिए मुत्री के हाथ में सत्ता दीजिए और हिदूओं की सुरक्षा के लिए आप यहां पर कुछ दिन और रुख जाएंगे गांधी जी का ये परस्ता को एक सिरे से पटेल ने और नेरू ने खारिश कर दिया और वेवेल भी इस पक्ष में नहीं कि हम अब यहां रहें चुकि आर्थिक रूप से उसको हानी हो रहती ब्रिटेन को जुत्य विशुद में उसको बहुत लॉजबा था अंतराज्टी अ नहीं कॉंग्रेस के नेताओं ने माना और नहीं वेवेल तब गांधी जी विभाजन के लिए अन्मने धन से तैयार को जब गांधी जी तैयार हुए तो फिर सबसे महत्मुन बात है कि कॉंग्रेस के कार्शकारणी में ये जो परस्ताओं रखा गया वो मुलाना वुर्कला आम आजाद के दुरा रखा गया और उन्हों ने जो रखा उसके पूरे सेंटेंस को पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि कितनी मजबूरी में इसको एक्सेप्ट किया है कार्यार की विभाजन किसी भी परस्तिती में स्वीकार योग नहीं है पभूलियत के लाइक नही पर हम देश के विभाजन नहीं करें यह उचित में इसलिए देश में सांती बने और देश प्रगति करें इसलिए हम विभाजन करने के लिए तयार और इस समय नेताओं को यह आ चाती खास्तर से गांधी तयार क्यों रहते यह इंटरनल बात यह है कि गांधी को सिर्फ यह पथा था कि जिनना जो है बहुत दिन का मेहमान नहीं है मुष्किल से 5-6 मेराबादी मर जाएगा चुंकि इन ही को पता था कि इसको कैंसर यह ऐसका और घ्लाज नहीं है तो जब जिनना खतब हो जाएगा उसी का इस जुख है तो फिर पाकिस्तान जो बनेगा वो वह वाप जब यह सब हो गया, तब जो है, वो एक घटना घटती है, एटली की घोष्ण, क्या घटना घटती है, एटली की घोष्ण, एटली की घोष्ण, जो होता है, वो 20 पर वरी 947, और इसनी ही कहा जाता है, कि जून आटालिस तर्ट नाइटीन हड़ेट पोटी एट कर भारत, सौतंत्र कर दिया जाता है, तीक है, और इसके लिए जो है, वो 22 मार्च 947 हो, कब? विवल के अस्थान पे, मौउट बिटल, वाइस सराइ बने, क्या बने, वाइस सराइ बने, अब देश कैसे विवाजित होगा, तो वो पूर्व के अभी अभी बातों में अस्वस्थ हो गया था, कि हालात ऐसे हो गया थे, कि अब देश को अक्छुन रखना, सिवा हत्या कराने के संप्रियों, इसलिए हत्याओं से बचने के लिए, दंगे से बचने के लिए, एक विवश्था के तहथ जो है, विवाजन को स्रीकार किया गया, ये ताहा की गया, अब जब ये हो गया कि कॉंगरेस भी तयार है, मुस्रिम ली भी तयार है, तो किलिमेंट एटली जो बिरिटेन के परधानमंत्री थे, जो 1945 में चुनाओ जीत कर भारी बहुमत से बिरिटेन के परधानमंत्री बने थे, और वो अपने घोंशना पत्र में कहा चुके थे, कि कि यदि हम सरकार बनाएंगे तो भारत को सौतंत्र करते हैं इसका मतलब ब्रिटिस जनमद उनके साथ भारत की सौतंत्र करते हैं इसलिए उनको कोई दिक्कत नहीं हुआ कि जब वहां के दोनों पक्ष तयार हैं उन्होंने 20 परवरी को दंगा 16 अगस्त चली रहा था 20 परविल तक भारतिन तर तयार होई चुके थे तो 20 परवरी को उसमें भोचना कर दी के जून तक हम भारत को छोड़तर के चले दे इसके पहले ही यह लास्ट देट था कि इससे अधिक महीं होगा अब यह कस्ट साज चीज था इसके लिए घेव सब्सक्राइब को भारत भेजा गया क्योंकि उसके संबंद सभी पक्चों से बहुत अच्छे लौड मॉंट बेटन को यह भारत में आने के बाद इभी नेताओं से अपना विचारी मर्श किया इसमें पेज फसा दो बाद क्या जंग संख्या के आधार पर विभाजन हो या है चीदे तो अगर जंख्या के आधार पर विभाजन हो तो फिर एक लंबा समय लगता है लंबा समय क्या की जंसंख्या का अस्ठान आत्रल करना मने पूरा जनसंख्या काउंट करना पड़ता, जितना परतिसत होता, उतना भुभाग जो है, उतना परतिसत भुभाग अलग करकर के उस जनसंख्या को देना पड़ता वैवहरिक्ता इसकी इजाजत नहीं दे रही थी, वह जड़ा समझने की बात है आज में यूँई हवा में बात करते हैं, यह जो विभाजन हुआ था, यह जो चुना हुआ था, यह वास्तों में सारम्हाम विचार नहीं था. जो समिधान सभा का चुनाव वो पर्तेक्ष तो हुआ नहीं था, आप पर्तेक्ष हुआ था जो एक ग्यारा विधान सभाएं थी, वहीं चुन करके भेचे थी इसका मतनब इस चुनाव में जंता की भागिदारी नहीं थी पहली हो दूसरी बात की जो विधान सभाँ चुनी गई थी वो सिर्फ 15 परतिसत लोगों के मद्दान के द्वारा चुना गया था यानि भारत में जो निर्वाचन की पंती अंग्रेजों ने विक्सित किया था उसमें जो आम चुना हुआ उने सभाँ उसमें सिर्फ भारत की जन संख्या के 15 परतिसत लोगों नहीं भाग लिया था और वो लोग कौन थे तो या तो जमीनदार थे या तो सरकारी मुलाजिम थे या तक ग्रेजवेट थे आम जन इसमें शामिल 15 परसेंट पर नहीं यानि भारत के नोबल खिलास के लोग तो आम जन में जो हिंदू भी था वो भी जो मुसलमान था वो भी उसको इस विभाजन से मत्तवी नहीं था कोई जनकारी नहीं था उन दोनों के 20 देहातों में बहुत मधूर संब्ध बने हुए थे आज और ऐसी परस्थिती में उन देहातों से अगर मुसलमानों को निकाल करके आप बोलते कि चलिए आपका जमीन वहां है तो कोई निकलता ही नहीं नहीं हिंद क्योंकि भारत का सामाजिक और आर्थिक सम्रचना इतना आबद हो चुका था इस समय तक के जनसंख्या का अगर पलायन करते तो अर्थ हैवस्था पूरी की पूरी चौपट हो जाते है समाज पूरी का पूरा टूड जाता एक ताना बाना बना हुआता है एक लंबे समय ने अंग्रेज भी इस बात को जानते हैं कि यह संभाव नहीं और फिर फस जाएंगे इस चक्र इसलिए देश का विभाजन भुभाग के अधार और भुभाग के आधार पर क्या निड़ा हुआ तो जो मुस्लिम बहुल चेत्र थे उस मुस्लिम बहुल चेत्र में जो वहां की जसे आप समझ यहां भी बहुल से जो वहां की विधान्व सहाएं थी वहां की पब्लिक भी नहीं उन विधान सनभाओं में मुस्लिम मेंबर्स और और हिंदु मिम्बर्स को अलग कर दिया गया नियों और फिर उनसे मद्दान करवाया गया कि आप किसके पक्ष में है भारत में रहने के पक्ष में है या भारत के से जाने के पक्ष में है बात समझें तो सुभावी एकसी बात है कि उस आप नवल किलास के लोग थे कौन जो MLA थे पबलिक को कोई मतलब नहीं की तो MLA ने फैसला कर लिया कि नहीं हम भारत के रहने के पक्ष में है मुस्लिम में तो आप जो-जो मुस्लिम MLA जहां-जहां से चुना गया था सबका छेत्र होगा तो वो वो छेत्र जो है पाकिस्तान में बास बन जाई है और इसके लिए कि अधिने सिमाकन कर दिया कि यह जो है वो पाकिस्तान है और ये मतदान जो है चुकि दो जगों पे हुआ एक बंगाल में और दूसरा उत्तरपच्छिम भारत तो इसलिए पाकिस्तान दो रूपों में उभर करके सामने रहा तो कि बंगाल मुसल्मान बहुमत में थे और प कि खान अब्धूलगाफार का एलाका था यह पच्तूं का एलाका स्वादघाटी का एलाका यह पाकिस्तान के मिलने के पक्ष में नहीं थे तो इन्हीं ने कहा, कॉंग्रेस में थे, कि हम भारत में मिलना चाहते हैं, लेकिन जो इभाजन हुआ था, उसमें तो बीग में पाकिस्तान चला गया था, तो ये संभव नहीं था, तो खार दून का फार ने उस समय बहुत रोते मन से कहा था, कि कॉंग्रेस ने हमें थ्वका हम जिस आजादी की लड़ाई लड़े थे कॉंग्रेश ने हम इन भेड़ियों के सामने चोड़ कर चलाएं और अंग्रेजों ने इसमें चाल क्या चली कि कहा कि वहां जर्मत संग्रा होगा स्वाधगाटी में और जिन्या ने जो है वहां धांधली करकर के अपने आफिसर्स क जर्मात संग्रा में पाकिस्तान के साथ मिलने का रेफेरेंडम करा तो इस रंग से वो स्वाद घाटी और खाल मुर्वा पारखार का देश्चे दर्था वो पाकिस्तान में तो यह सारा परपंच यह सारा सडंत्र जो है वो रचा गया तो उसी के तहत मौन बेटन योजना बनी तो हम लोग देखें यह कि मौन बेटन योजना में कौन-कौन से सिखारिशे की हो तो अब तीन जूल उनिस्व सैतालिस को कब मौन बेटन योजना योजना लागू हुआ और चुखी इसको मन बाढ दिया गया था इसलिए इसको मन बाटन योजना भी बोलता है और हिंदु मुसल्मानों के पीछ क्या हुआ मन बढ दिया इसको क्या बोलेंगे मौन बेटन योजना और इसमें जो सिखारिशे की गई उनको जरा गौर से देखती है उसमें पहला बात यह था कि भार्तिय संग दो भागों में बढ गया दो भागों में बढ दो भागों तो एक भारत और पाकिस्तान संभीधान सभा के परस्तों उनकर लागू नहीं होगा जो इसे नहीं मानते हैं जो इसे नहीं मानते हैं और तीसा के बंगाल और पंजाब में हिंदु एवा मुस्लिम विधाय कोकी मुस्लिम विधाय कोकी अलग-अलग बैठ़ गुलाई थी अलग-अलग बैठ़ गुलाई थी अलग-अलग बैठ़ गुलाई थी और उत्तर-पच्मी सीमा प्रांग में यानि खाम अब लुगंपार खावना छेत्र में सीवा प्रांग में जनमत संग्रह कराएगा आसम के सिहट गिला में सिलहट गिलावे जनमत संग्रह कराएगा ठीक है और भारतीय नरेशों के परती भारतीय नरेशों के परती पुरानी नीती बनी रही पुरानी नीती का मतलब पुरानी नीती का मतलब जो मौन बेटेन सवरी जो कैबिनेट पीशन योजना पे जो नितीखा हो इसको तो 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 बात और अश्पस्थ हो जाएगी तो पहला तो यह तैंग हो गया कि भारत बढ़ जाएगा यानि एक पाकिस्तान बनेगा और एक भारत बनेगा और इसमें जिन्ना का यह जित था कि सौतंतता की पहली भोशना पाकिस्तान की होनी चाहिए यह हम भारत से सौतंता नहीं लेगे हम ब्रिटेन से सौतंता लेगे ताकि भारत बात में यह नहीं करें कि हमने तुमको अलट किया है एक टेकनलिटी के हिसाब से 14 अगस्त को पाकिस्तान बना, 12 बज़े राथ से पहले, और 12 बज़े राथ के बाद भारत बना, इसलिए 15 अगस्त उसको मना जाता है आप देखिए आगे की चीज़ को देखिए कि समीधान सबाब के परस्ता उन पर लागू नहीं होगा जो इसे नहीं मानते हैं ये वाला प्रोवीजन और ये वाला लास्ट वाला ये दोनों मिला करके पॉड़ने की ज़़ा है कि ये दोनों का सम्बध्व कैबिनेट विशन यूजना से हैं काबिनेट विशन यूजना की बात आप याद कर लिजे कि भारती Ein नरेशों के बारे में क्या कहा लिया तुक चाहें तो इस संग में शामिल होगी सकते एक संग बनाने की बात की नहीं थी ना चाहे तो अपने सोतन तरहस्तित को बरकरार भी रख सकते तो इसका मतलब है कि आजादी सिर्फ भारत को नहीं मिली थी पाकिस्तान को नहीं मिली थी नहीं आजादी देशी रियास्तों को भी मिल गई और ये बड़ा देश के सामने इस भी कार कर लिया कि अगर दोनों प्रकार की विखंद कारी शक्ती आ रहेंगी तब दोनों से मुकामला कैसे कर लेगं इसलिए एक समस्या को हटाओ तब हम देशी रियास्तों को एक कर पाए अब बंगार और पंजाब में क्या किया कि आ अभी भी बता है आपको कि सबतयार थे तो काम पाकिस्ता बनाना चाहते हैं हम निजुसाम बनाना चाहते हैं इस तरीके से इस प्रोविजन्स के तेहां देश बनाए उत्तर पच्छी में खान बहुत उन भफार खाते हैं तो यहां अभी-भी मन ने बताये आपको कि वह इस विभाजन के दिरोधी थे औ और उन ने कहा इस बात को यह में इन अघ्रिव के सामने छोड़कर मत जाहें तिकिन कांग्रेस ने यहां फरकद्दारी कि इतनी के साथ कि जो लोग इनके साथ तनमन धन से लड़ेतश्म फुरमानिया झी उनको वास्ताओं में छोड़ लिया गया और अंग्रेजों ने ऊची चाल चली जनमत संग्रा और जनमत संग्रा में सारे लोग पाकिस्तान के थे और उन लोगोंने अपने से बोट मार कढ़ confused कर दिया कि जनमत संग्रा पकिस्तान के पांच्ट तो उसने भी पाकिस्तान में जो है वो मिलने का निरणे लिया तो देखिएगा आज भी सिर्ट बंगला देश का एक इस तरीके से चात्रों हमारे देश को इस मॉल वेटन योजना के तहर जो है आजादी मिली और यह आजादी बहुत दुर्भाद पुंती क्योंकि जो अब यह हमारा अंतिन क्लास है अगले बार से जो हमें मुलें में तो एक नेक्ट और सब्जेक्ट के साथ तब तब करीए चाहिए